नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का the educator के प्लेटफॉर्म पे, जहां पर हम लोग टीचिंग एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करते हैं। ये वीडियो का पार्ट टू है SHELTER यानी कि आश्रय का। अगर आप लोगों ने अभी तक पार्ट वन नहीं देखा है तो उसे चैनल के प्लेलिस्ट पे या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाकर देख सकते हैं। ठीक है, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसे लाइक करें और दोस्तों के बीच शेयर भी करें। अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देर के। अब देखो, आश्रय किसे कहते हैं? जिस स्थान पर जीवों के रहने के लिए अनुकूलतम दशा होती है उसे आश्रय कहते हैं। अब ये अनुकूलतम दशा क्या होती है ये जान लो आप। अनुकूलतम दशा उसे बोलते हैं जहाँ पे उसकी बॉडी जो है, वहाँ के जो जो लोकल जहाँ पे वो रहना चाह रहा हो वहाँ का टेम्परेचर से उसको झेलने के लिए उसकी बॉडी क्या हो, रेडी हो। ठीक है, अब बहुत ठंड वाले जगह पे आप रहने के लिए चले जाओ तो आपकी बॉडी जो क्या है उस तरह की संरचना नहीं है, उस तरह का स्ट्रक्चर नहीं है कि आप उस ठंड को झेल पाओ, यानी कि आपको वहाँ, आप वहाँ पे ठंडे जगहों पे, बर्फीले जगह पे नहीं रह सकते हो आप। ठीक है, अब देखो दूसरा क्या है, वहाँ पे उसे फूड भी मिलना चाहिए, टेम्परेचर वो तो है आइडियल होना ही चाहिए, और सेकेंडली क्या होना चाहिए, फूड भी मिलना चाहिए। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हो, कोई भी एनिमल है बाघ वगैरह, तो उसे वहाँ पे दूसरे एनिमल को खाने के लिए भी मिलना चाहिए जानवर, अदरवाइज़ वो भूखे ही मर जाएगा। ठीक है, अगर कोई पत्ते खाता हो तो उसे वहाँ पे पेड़ पौधे मिलने चाहिए, तभी वो वहाँ पे जी जीवित रह पाएगा, सर्वाइवल कर पाएगा वो। अब देखो कुछ आश्रय है जो है जीव या पक्षी वो बनाते हैं और कुछ नहीं बनाते हैं। इसे आप दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हो, कुछ बनाने वाले और कुछ नहीं बनाने वाले। अब देखो आश्रय बनाने वाले जीव कौन है, पक्षी। पक्षी आमतौर पर आप लोगों ने देखा होगा कि वो अब क्या करती है, घोंसला बनाती है। अब देखो आश्रय नहीं बनाने वाले जीव कौन कौन है, कुत्ता, बिल्ली और शेर। ये क्या करते हैं, घोंसला नहीं बनाते हैं अपना। जमीन के अंदर रहने वाले जीव कौन कौन है, देख लो, चूहा है, ये अब क्या करेगा, ये बिल में रहेगा। सांप, बिच्छू, ये सब सभी क्या करते हैं, बिल के अंदर, जमीन के अंदर रहते हैं। ठीक है, अब देखो समूह में यानी कि कॉलोनीज में या फिर ग्रुप में रहने वाले जीव कौन कौन है, मधुमक्खी, चींटी, ततैया, दीमक, ये सब क्या करेंगे, ग्रुप में रहेंगे। दूसरी बात, इन लोगों को जो आपने मैंने बताया कि ये ग्रुप में रहना पसंद करते हैं, ये खास एक एलिफेंट भी है जो कि ग्रुप में रहता है। <clears throat> अब देखो जल और जमीन दोनों स्थानों पर रहने वाले जीव को हम बोलते हैं उभयचर। उभयचर यानी कि उसे इंग्लिश में क्या बोला जाता है, एम्फीबियन। एम्फीबियन यानी कि दोनों, एम मतलब होता है दोनों, दोनों जगह पे जो रहेगा उसे बोलते हैं एम्फीबियन, यानी कि लैंड में भी रहेगा वो और वाटर में भी रह लेगा। कौन कौन, देखो मेढक, सांप, कछुआ और मगरमच्छ, ये क्या करेंगे, दोनों जगह पे रह सकते हैं जीवित। उनकी बॉडी की जो स्ट्रक्चर है वो इस तरह से है कि वो मेढक जो है पानी के अंदर भी रह लेगा और पानी के बाहर भी रह लेगा। अब देखो पक्षी घोंसला सिर्फ अंडे देने के लिए बनाती है। ठीक है, पक्षी क्या करती है, अंडा जो है सिर्फ जो है घोंसला जो है वो सिर्फ अंडा देने के लिए बनाती है, ठीक है। अब देखो कोयल घोंसला नहीं बनाता है या बनाती है और वह अपने अंडे जो है कौवा के घोंसले में डाल देती है और निकल जाती है, और कौवा क्या करता है, सारा काम करता है, ठीक है। अब देखो उल्लू कहाँ पे रहता है, उल्लू ये सपोज कर लो कि एक पेड़ है, यहाँ पे जो तने में छेद होते हैं ना, यहाँ पे उल्लू रहता है आपका, ठीक है। उल्लू इसी पेड़ के तने के अंदर रहता है। अब देखो गौरैया जो है प्याले के आकार की घोंसला बनाती है। अब देख लो प्याला कैसे, चाय की कप टाइप की, इस तरह का घोंसला कौन बनाता है आपका, गौरैया बनाती है इस तरह का घोंसला। अब देखो मोरनी अपना घोंसला पेड़ के जो है निचले शाखे पे बनाती है। अब देखो पेड़ के निचले शाखे क्या हुआ, जैसे सपोज कर लो ये पेड़ है और यहाँ जो नीचे में जो खाली स्थान बच जाते हैं ना, जब पेड़ बहुत बूढ़े हो जाते हैं तो इन जगहों पे खाली स्थान हो जाता है, यहाँ पे मोरनी क्या करती है, अपना नेस्ट बना लेती है, ठीक है। अब देखो बीवर बर्ड जो है, बीवर बर्ड में सिर्फ मेल ही हैं जो घोंसला बनाने के काम करते हैं, फीमेल यहाँ पे घोंसला नहीं बनाएगी। अब देखो बैट्स, बैट्स से तो आप लोग परिचित ही होंगे भी कोरोना के कारण। बैट्स एक ऐसा मैमल्स है, यानी कि वो स्तनपायी है जो अपने बच्चों को दूध पिलाता है, जो क्या करता है, उड़ भी सकता है। देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे आप क्या कर लो, इसे नोट कर लेना आप। और चील ऊंचे शाखाओं पर अपना घोंसला बनाता है, चील और कौवा भी। कौवा देखो ज़्यादा बड़े पेड़ पे तो नहीं बनाएगा घोंसला, छोटे पेड़, लेकिन वो सबसे ऊंचे वाले जो शाखा है वहीं पे वो घोंसला बनाएगा, सबसे ऊंचे वाले एकदम हाईएस्ट वाला पीक पे। अब देखो टेलर बर्ड पत्तों को सिलकर अपना घोंसला बनाती है। देख लो ये टेलर बर्ड ये आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, वो दो पत्तों को क्या करती है, बिल्कुल दर्जी की तरह दो पत्तों को सिल देती है और उसी के अंदर वो अपना अंडा डालती है, वो दो पत्तों के बीच में। अब देखो ये भी इंपॉर्टेंट है, इसे भी नोट कर लेना आप। पाख्ता पक्षी देखो डब, इसे डब भी बोलते हैं इंग्लिश में, डब आप लोगों ने साबुन जरूर लगाया होगा, परिचित हो गया आप उससे। देखो डब क्या है, डब जो है वो केक्टस यानी कि जो कांटे वाले हैं ना उसके बीच में ये घोंसला बना लेती है, बीच में ही, कांटों के बीच में, ठीक है, ताकि क्या हो वो प्रोटेक्ट कर पाए, कांटों के बीच में दूसरे सांप वगैरह अंदर नहीं आ पाएंगे और क्या होगा वो घोंसला के जो बच्चे होंगे, वो घोंसला में दिए हुए बच्चे वो क्या होंगे, प्रोटेक्ट हो पाएंगे, अच्छे से बच पाएंगे। अब देखो हमारा पहला क्वेश्चन है आज का, निम्नलिखित में से कौन सा कीट मधुमक्खी की भांति कॉलोनी में बस्ती में नहीं रहता है। देख लो मधुमक्खी की तरह कॉलोनी में कौन नहीं रहता है, देखो ये रहता है, मैंने बताया था ये ततैया, चींटी, दीमक। मकड़ी देखो अलग से रहती है, बिल्कुल वो अलग रहने वाली जीव है, यानी कि आंसर डी होगा इसका। ये देखो CTET सितंबर 2016 का क्वेश्चन है। यहाँ जो भी क्वेश्चन आएंगे वो प्रीवियस ईयर से आए हुए क्वेश्चन को मैं ले रहा हूँ और जो जो इंपॉर्टेंट हैं नेक्स्ट एग्जामिनेशन के लिए उसके पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने क्वेश्चन बना रखा है। अब देखो निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी कैक्टस पौधे के कांटों के बीच अपना घोंसला बनाती है। अभी तुरंत मैंने बताया ये कौन है, पाख्ता पक्षी है, ठीक है। अब देखो अगला, कोई पक्षी पेड़ की ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है वह पक्षी हो सकता है। देखो ऊंची डाल पे घोंसला बनाने वाला है वो कौन हो सकता है, वो हो जाएगा आपका कौवा। मैंने बताया था ना कि कौवा ऊंची डाल पे बनाता है और एक है चील, चील भी ऊंची डाल पे घोंसला बनाता है। अब देखो आज का चौथा क्वेश्चन, ये एच TET में आया हुआ है, हरियाणा TET में। निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी खुद घोंसला नहीं बनाती है?
पढ़ाया मैंने ये। वो कौन है? वो है कोयल। कोयल क्या करती है? अपना घोंसला नहीं बनाती है। अब देखो, मरुस्थल में रहने वाले जीव गर्मियों के दिनों में कहाँ रहते हैं? देखो, मरुस्थल में रहने वाले जीव गर्मियों में कहाँ रहते हैं? देखो, वो ज़मीन के अंदर घुस जाते हैं, छिप जाते हैं, और क्या होता है, इससे उनके टेम्परेचर में जो है संतुलन बनाने में उन्हें मदद मिलती है। तो देखो, ये तो जल में नहीं होगा, मरुस्थल में कहाँ से आपको वाटर मिलेगा? वृक्ष के नीचे, मरुस्थल में वृक्ष मिलते हैं क्या? वो कहाँ रहेंगे? भूमि के नीचे। C is the right answer. तो ये था छोटी वीडियो की सीरीज की ये वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे अपने दोस्तों के बीच शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक वाला बटन दबा के <clears throat> बताएं कि आपको वीडियो अच्छी लगी है। Thank you so much दोस्तों, आपने अपना कीमती समय दिया। Keep learning, keep growing. Thank you.